Indian Diaries में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Azad. If you want to watch this video in English then you have to go to my another channel where I make videos in English. The link of that channel is given in the description box below. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कनाडा में अगर हम जाना चाहते हैं, अगर हम अपना प्रोफेशन, अपना जो आ, मतलब कैटेगरी नीचे है उसके हिसाब से हम जॉब फाइंड आउट करना चाहते हैं तो वो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, मतलब वो हम कैसे कोशिश करेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि कनाडा में आप आ, किसी भी लेवल से, आप किसी भी जॉब प्रोफेशन आपका है जो भी है, आप इजीली अपने लिए जॉब फाइंड आउट कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। कोई एजेंट्स या कोई कंसल्टेंट का दरकार नहीं है। आप जॉब ईजिली अपना कैटेगरी को ईजिली फाइंड आउट कर सकते हैं, क्या रिक्वायरमेंट है वो भी जान सकते हैं। साथ ही साथ अपना जो स्किल है, मतलब कौन से कैटेगरी के अंदर आपका स्किल आता है वो भी आप जान सकते हैं और इसके बेसिस पे आप जॉब भी फाइंड आउट कर सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। वो सब कैसे कीजिएगा मैं आज के इस वीडियो में बताऊंगा। इसके साथ साथ मैं ये भी आपको बताऊंगा कि कैसे आप जॉब फाइंड आउट करें, मतलब जो कनाडा के मेन कौन से वेबसाइट है जिस पे जाके आप जॉब फाइंड आउट करें। इसके अलावा मैं ये भी आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कि कैसे आप अपना कैटेगरी को फाइंड आउट करेंगे, आप NOC को कैसे अपने फाइंड आउट करेंगे कि आपका कौन, मतलब जो आप जॉब कर रहे हैं उस जॉब को कनाडा में किस नाम से जाना जाता है और उसका क्या NOC लेवल है और वो कौन से स्किल के अंदर आता है। ये सब आज के इस वीडियो में हम फाइंड आउट करेंगे और मैं एक एग्जांपल लेके आपको दिखाऊंगा कि कैसे इस एग्जांपल के बेसिस में आप एक अपना भी मतलब जॉब को फाइंड आउट कीजिएगा और कैसे आप अपना जॉब पाइएगा, वो सब मैं आज के इस वीडियो में बताऊंगा। और वहां जाने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट कर दूं कि अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो उन लोगों के साथ शेयर कीजिए जो लोग कनाडा में रियली जाना चाहते हैं और अपना कैरियर बनाना चाहते हैं। और आप लोग अब हमसे लिंक्डइन, फेसबुक और ट्विटर पर भी जुड़ सकते हैं। इसके साथ साथ आप इंस्टाग्राम पर भी हमसे जुड़ सकते हैं। मैं वहाँ पर रेगुलर बेसिस में वीडियोज़ डालता हूँ और वहाँ पर जॉब्स भी पब्लिश करता हूँ। आप उन जॉब को देख के आप वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक और बात बता दूं कि अगर आप लोग कनाडा या माल्टा जाना चाहते हैं और आप बहुत दिन से ट्राई कर रहे हैं लेकिन आपको कोई अच्छा कंसल्टेंट या एजेंट नहीं मिल पा रहा है, तो मैंने दो फॉर्म अभी स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, कनाडा का अलग फॉर्म है और माल्टा का अलग फॉर्म है, वो डिस्प्ले हो रहा है। इस फॉर्म को आप फिलअप कर दीजिएगा तो वो फॉर्म में वो डिटेल मेरे पास आ जाएगा। फिर वो डिटेल में कनाडा या माल्टा के कुछ अच्छे एजेंट या कंसल्टेंट को मैं फॉरवर्ड कर दूंगा जो लोग इस काम में माहिर है और अच्छे हैं, और वो लोग आपका हेल्प करेंगे और उसके बाद फिर आप लोग से वो लोग कॉन्टैक्ट कर लेंगे। तो अगर आपको लगता है कि ये मतलब बेनिफिट साबित होगा आप लोगों के लिए तो आप लोग इसको फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। चलिए हम अपने वीडियो की तरफ चलते हैं और बात करते हैं कि कनाडा में जो हमको जॉब फाइंड आउट करना पड़ेगा किसी भी कैटेगरी, मान लीजिए आप बार्बर है, कारपेंटर है, टेक्नीशियन है, मैनेजर है, कुछ भी है, आप कैसे अपना जॉब को फाइंड आउट कीजिएगा वो मैं बताता हूँ। बेसिकली तीन चीज़ देखना पड़ेगा। सबसे पहला कि आपका जॉब पोस्ट को कनाडा में किस नाम से जाना जाता है। सेकेंड चीज़ हुआ कि आपका कौन सा, मतलब जो जॉब कर रहे हैं वो किस स्किल टाइप में आता है, मतलब किस स्किल कैटेगरी के अंदर आता है, उस स्किल कैटेगरी को मतलब पहचानना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए zero A B C D किस कैटेगरी के अंदर आता है, ये आपको आइडेंटिफाई करवाना पड़ेगा। वो सब मैं आपको बताऊंगा आज कैसे फाइंड आउट करना है। इसके साथ साथ आपको ये भी देखना पड़ेगा कि आपका जो जॉब प्रोफेशन है वो NOC, मतलब जो NOC जो होता है उसका कितना नंबर है, NOC कौन से नंबर के वो अंदर आता है, वो भी मैं आज बता दूंगा कि कैसे आप फाइंड आउट कीजिएगा।
तो चलिए बस वही सब मैं दिखाता हूँ और बताता हूँ कि कैसे ये सब होता है। बेसिकली होता क्या है कि अगर आप जो स्किल ज़ीरो मतलब स्किल टाइप ज़ीरो में अगर आप जाते हैं तो इसमें मैनेजमेंट लेवल का जॉब होता है। जैसे मान लीजिए रेस्टोरेंट मैनेजर हुआ, माइन रेस्टोरेंट मैनेजर हुआ, स्टोर कैप्टन्स हुआ, फिशिंग में ये सब जो हुआ, माइन जो होते हैं बड़े बड़े माइन जो होते हैं उसके मैनेजर हुआ, ये सब मैनेजर मतलब मैनेजर जो पोस्ट होता है उसके अंदर ये जो ज़ीरो जो स्किल टाइप उसके अंदर आता है। इसके अलावा अगर जो हम दूसरी स्किल टाइप की बात करें जो कि होता है skill type A, skill level A, तो उसमें प्रोफेशनल जॉब होते हैं, जैसे कि जिसमें आपको डिग्री शो करना पड़ेगा, जैसे आपको डॉक्टर हुआ, डेंटिस्ट हुआ, आर्किटेक्ट हुआ, इसमें आपको अपना डिग्री शो करना पड़ेगा कि आपने इस कैटेगरी में, इस मतलब जॉब प्रोफेशन में आपने एक अच्छा खासा एजुकेशन लेकर आपने ये पढ़ाई किया है, तो ये स्किल लेवल ए में आता है। इसके साथ मैं आपको बात करूं कि स्किल लेवल बी क्या होता है, तो स्किल लेवल बी में टेक्निकल जॉब और स्किल ट्रेड आता है। जैसे कि आप मान लीजिए कोई कॉलेज का डिप्लोमा आपने किया है, चाहे कहीं से आपने ट्रेनिंग लिया है अप्रेंटिसशिप का, तो ये सब जो जॉब्स होते हैं वो इसके अंदर आते हैं स्किल लेवल बी में। इसके अंदर आपको जैसे एग्जांपल मैं बता दूँ आपको कि शेफ्स, प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियंस, ये सब जो होते हैं ये सब इसके अंदर आते हैं। तो अगर आपका लेवल बिलोंग करता है स्किल लेवल बी से तो आप डेफिनेटली अपना जॉब को फाइंड आउट कर सकते हैं, और कैसे कीजिएगा मैं दिखा देता हूँ आपको चल के। इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं कि नेक्स्ट जो लेवल हमारा है, मतलब नेक्स्ट जो स्किल लेवल है वो है सी। ये सी जो होता है वो मतलब बीच का ये लेवल होता है। इसमें होता है क्या कि आपको हाई स्कूल या किसी एक जॉब स्पेसिफिक ट्रेनिंग होता है, मतलब कि समझ लीजिए आपको इंडस्ट्रियल जॉब हुआ, चाहे आप कह लें कि फूड एंड बेवरेज सर्वर्स हुआ, ये सब मतलब जो नॉर्मल जॉब होती हैं उनको इसमें कुछ खास आपको एजुकेशन भी नहीं मांग रहा है, तो इसी वजह से आपको इस तरीके से आपको जॉब भी दे रहा है। तो ये सब जॉब्स इसके अंदर आती हैं। इसके साथ मैं बता दूं आपको कि जो स्किल लेवल डी है ये सबसे लो लेवल डी है, मतलब सबसे लो लेवल जॉब्स है वहाँ पर कनाडा में जो फाइंड मिलते हैं। इसमें आपका लेबर जॉब्स होते हैं, मतलब लेबर वाले जो काम होते हैं वो इसमें आते हैं। और यूजुअली इसमें जो मतलब आपको ट्रेनिंग दिया जाता है, बताया जाता है कि कैसे क्या करना है आपको। विदाउट ट्रेनिंग यह ये आपको जॉब नहीं मिलेगा, मतलब ये ट्रेनिंग वहीं पे मिलेगी जब आप वहाँ चले जाइएगा, फिर उसके बाद आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा, फिर उसमें आप काम कीजिएगा। अगर हम बात करें कि इसकी लेवल डी में, तो आपको बता दूं कि फ्रूट पिकर्स, क्लीनिंग स्टाफ और ऑयल फील्ड वर्कर्स जैसे एग्जाम्पल होते हैं, ये सब लोग मतलब इस, इस कैटेगरी के अंदर फिट करते हैं। तो ये तो हुआ कि कौन-कौन से स्किल होते हैं, तो स्किल ज़ीरो, ए, बी, सी और डी होते हैं, ठीक है। अब हम फाइंड आउट करेंगे कि कौन से ऐसे प्रोफेशंस, मतलब जो हम प्रोफेशन इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश में हम कर रहे हैं, उसको कनाडा में किस नाम से जाना जाता है और वो कौन से एनओसी कैटेगरी के अंदर आता है, वो हम फाइंड आउट करेंगे। क्योंकि अगर जब हमको ये पता चल जाएगा कि कौन से एनओसी कैटेगरी के अंदर आता है और हमारा प्रोफेशन को उसको किस लैंग्वेज मतलब किस नाम से वहाँ जाना जाता है और कौन से स्किल के अंदर आता है, तो फिर उसको हमको अपना मतलब जॉब फाइंड आउट करने में काफ़ी आसानी हो जाएगा और उसका रिक्वायरमेंट भी हमको समझ में आ जाएगा।
तो उसी को फाइंड आउट करने के लिए मैं आपको लेके चलता हूँ कनाडा का मतलब कनाडा गवर्नमेंट का ऑफिशियल वेबसाइट पर, और वहाँ जाने से के लिए मैं आपको लेके चलता हूँ अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो जैसा कि आप अभी देख सकते हैं कि हम अभी अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे आएगा और मैं आपको लेके चलता हूँ उस वेबसाइट पे जो कनाडा गवर्नमेंट का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, और वहाँ मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप फाइंड आउट कीजिएगा अपने एनओसी को और अपने जॉब के प्रोफेशन को। तो सबसे पहले हम चलते हैं इस वेबसाइट पर। इसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। जब आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आप डायरेक्ट इस पेज पर आ जाइएगा। इस पेज पर आने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पर जो ये सर्च बार जो दिख रहा है इसमें आपको एनओसी लिखना है, एनओसी, और लिखने के बाद यहाँ पर सर्च बार में क्लिक कर देना है। जब आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ये पेज खुलेगा। ऑलरेडी मैंने आपके सामने खोल के रखा हुआ है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि एनओसी जो हमारा लिखा हुआ है और ये सर्च बार में है और यहाँ पर लिखा हुआ है फाइंड योर एनओसी। जब यहाँ पर आके आप इसको क्लिक कीजिएगा फाइंड योर एनओसी को, जब आप इसको क्लिक कीजिएगा तो फिर आपके सामने ये पेज खुलेगा और इस पेज में हल्का सा आपको बताया हुआ कि आप एनओसी जो फाइंड आउट कर रहे हैं इसका क्या बेनिफिट है और कैसे आप इसका बेनिफिट और मतलब इस्तेमाल कर सकते हैं। बस इसको कुछ करना नहीं है, इसको स्क्रॉल डाउन करके इसके नीचे आना है, थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है फ़िल्टर आइटम्स। यहाँ पर आपको अपना प्रोफेशन डालना है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर बार्बर डाला हूँ। आप यहाँ पर अगर कारपेंटर है, आप टेक्नीशियन है या आप मैनेजर है तो यहाँ पर आप अपना प्रोफेशन डाल सकते हैं। जब आप अपने यहाँ पर प्रोफेशन लिखिएगा तो यहाँ पर आपको शो कर देगा कि एनओसी कौन से कैटेगरी में मैच करता है। जब आप यहाँ पर अपना प्रोफेशन को लिखिएगा तो यहाँ पर बता देगा कि आपका एनओसी कौन से कैटेगरी में मैच करता है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने बार बार यहाँ पर लिखा हुआ है और यहाँ पर एनओसी दिखा रहा है सिक्स थ्री फोर वन, ये हमारा एनओसी है और ये हमारा बार्बर जो है टाइप मतलब जो हमारा जॉब प्रोफेशन है वो कनाडा में इस नाम से जाना जाता है, हेयर स्टाइलिश एंड बार्बर्स, इस प्रोफेशन से इस नाम से जाना जाता है। अगर हम जॉब फाइंड आउट करेंगे ऑनलाइन तो इस नाम से, इस प्रोफेशन से हम लोग अपना जॉब को फाइंड आउट करेंगे। तो हमारा एनओसी मिल गया, हमारा टाइटल मिल गया और हमारा स्किल टाइप भी पता चलेगा कि ये बी कैटेगरी के अंदर आता है। ये वही स्किल टाइप है जो मैंने अभी कुछ देर पहले एक्सप्लेन किया था, zero A B C D, ये जो उसी बी के अंदर आता है। तो इस आपको तीन चीज़ों का यहाँ पर जानकारी हो गई, तीन चीज़ें मिल गए। अब इसके बारे में हम ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो उसके लिए हम यहाँ पर आ नीचे आएंगे और यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं सर्च पेज यहाँ पर जो लिखा हुआ है यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा। जब आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ये पेज खुल जाएगा, नेशनल ऑक्यूपेशनल क्लासिफिकेशन। फिर उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि सर्च बाय जॉब टाइटल या सर्च बाय एनओसी। आप एनओसी से भी यहाँ खोज सकते हैं और यहाँ पर आप जॉब टाइटल से भी खोल सकते हैं। तो मैं एग्जांपल के लिए आ, मतलब जॉब टाइटल से ही खोलो मतलब खोज के दिखाता हूँ आपको। और यहाँ भी मैं बार बार अगर लिख के यहाँ पर सर्च करता हूँ तो बार बार से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है मेरे सामने आ जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि एनओसी से करने के लिए तो बार बार का जो एनओसी था यहाँ पर सिक्स थ्री फोर वन आप यहाँ पर टाइप कीजिएगा, ये ये सिलेक्ट पहले कीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर टाइप करके सर्च कीजिएगा तो आपको बार बार के बारे में जानकारी मिल जाएगी।
जब आप सर्च पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ये पेज खुलेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सिक्स थ्री फोर वन उसका एन ओ सी कोड है और ये उसका मतलब टाइटल है, नाम है और उसके बारे में यहाँ पर डिटेल में मेंशन किया हुआ है। आप देखें कि एग्जाम्पल टाइटल मतलब इस नाम से और भी मतलब ये जो प्रोफेशन है इस नाम से भी जाना जाता है कनाडा में। बार्बर, बार्बर अप्रेंटिसेस और hair colour technicians, hair dresser, hair dresser apprentice, hair stylist, hair hairlist, hairlist apprentice और विग स्टाइलिस्ट, ये नाम से भी जाना जाता है। तो अगर इस नाम से भी मतलब इस प्रोफेशन से भी अगर कोई जॉब आता है तो आपकी कैटेगरी में ये मैच करता है। वहीं अगर आप right side right hand side में देखें आप तो यहाँ पर एक्सप्लेन किया हुआ हल्का से इसके बारे में कि ये कौन सा स्किल लेवल में आता है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि स्किल लेवल बी में ये आता है और इसमें मतलब नॉर्मली कॉलेज एजुकेशन लगता है, उसमें कोई ज़्यादा हार्ड एजुकेशन नहीं लगता है। और इसके बाद आपको मतलब स्पेशलाइजेशन ट्रेनिंग इसमें देना होगा, मतलब ये बार बार के बारे में एक्सप्लेन किया हुआ है। और यहाँ पर ट्रेनिंग भी आपको मतलब ज़रूरी है लेने के लिए, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर हल्का इसके बारे में और मतलब एक्सप्लेन किया हुआ है, तो ये भी आप देख लीजिएगा। वहीं अगर हम बात करें लेफ्ट हैंड साइड में तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बार बार का मेन ड्यूटीज़ एक्सप्लेन किया हुआ है। तो इसी तरीके से अगर आप कोई भी जॉब फाइंड आउट कीजिएगा तो उस जॉब के बारे में यहाँ पर डिटेल आपको मिल जाएगा। अगर आप मैनेजर का जॉब फाइंड आउट कीजिएगा तो यहाँ पर मैनेजर लिखा रहेगा, उसका एनओसी कोड लिखा रहेगा और उसके बारे में यहाँ पर डिटेल लिखा रहेगा। तो आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर मेन ड्यूटीज़ लिखा हुआ बार्बर का और यहाँ पर बताया हुआ कि बार्बर को क्या क्या करना पड़ेगा। अगर वो हेयर स्टाइलिश मतलब हेयर स्टाइलिश में काम करता है तो उसको ये सब मतलब काम करना पड़ेगा ड्यूटीज़ के हिसाब से। अगर वो बार्बर में करता है तो उसको ये सब काम करना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पर बताया हुआ कि एम्प्लॉयमेंट का रिक्वायरमेंट क्या है, मतलब क्या क्या ज़रूरत पड़ेगा अगर वो अप्लाई करता है जॉब के लिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि सेकेंडरी स्कूल एजुकेशन चाहिए उसको, इसके साथ साथ दो या तीन साल का उसको मतलब अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम जो किया हुआ वो चाहिए। तो यहाँ पर तमाम चीज़ें एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर आपको इसमें ये कैटेगरी से मैच करते हैं तो आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा क्योंकि ये बहुत आपका काम आएगा। ये यहाँ पर ये भी बताया हुआ कि कौन कौन से प्रोविंस में आपको ये सब जॉब्स लगेंगे, ये सब यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। तो ये सब आपको अच्छे से देख लीजिएगा। ये हुआ आपका हेयर स्टाइलिश के लिए और नीचे आपका दिया हुआ बार्बर के लिए। तो इसी तरीके से आप जिस प्रोफेशन में इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं आप यहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर से आपको तीन चीज़ें मिल गई। पहली चीज़ आपको ये मिली कि आपका यहाँ पर पता चला कि आपका एनओसी कोड क्या है और आपका टाइटल मतलब किस नाम से जाना जाता है कनाडा में और आपका स्किल टाइप। जब आपको ये तीन चीज़ मिल गए तो आप कनाडा के जो ऑफिशियल वेबसाइट है मतलब जॉब के लिए, या आप कह लें कि कोई थर्ड पार्टी जो जॉब वेबसाइट है, वहाँ से आप जॉब फाइंड आउट कर सकते हैं अपने लिए। मैं आपको बता देता हूँ, ऑलरेडी मैंने खोज कर कुछ निकाला है आपके लिए जॉब, इसलिए मैं दिखा देता हूँ। अगर आप बात करते हैं कनाडा में जॉब के लिए तो कनाडा जॉब बैंक का नाम सबसे ऊपर आता है। ये कनाडा गवर्नमेंट का ऑफिशियल वेबसाइट है। तो अगर आप कनाडा गूगल में लिखिएगा कनाडा जॉब बैंक, चाहे जॉब बैंक कनाडा लिखिएगा तो आपके सामने ये पेज आ जाएगा। जब इसको आप क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ये पेज खुलेगा।
जैसा कि आप देख सकते हैं कि बार बार का बहुत सारा यहाँ पर जॉब्स ऑलरेडी अवेलेबल है। तो आपको जो जॉब समझ में आता है, जो जॉब अच्छा लगता है, आप उसमें क्लिक करके उसके बारे में फर्दर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं बार बार ये पहला वाला को एग्जांपल लेता हूँ और मैं इस पर क्लिक करता हूँ। जब इस पर मैं क्लिक करूँगा तो मेरे सामने ये पेज खुलेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर तमाम डिटेल यहाँ पर दिया हुआ बार बार के बारे में, इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ये कौन सा जॉब है, परमानेंट या फुल है, लोकेशन क्या होगा, और मुझे पेमेंट मतलब सैलरी कितनी मिलेगी और आवर वीक में कितने घंटे हमें काम करना पड़ेगा, यहाँ पर सब कुछ मेंशन किया हुआ है, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पर लैंग्वेज भी क्या रिक्वायरमेंट है, एजुकेशन क्या चाहिए, एक्सपीरियंस कितना है, यहाँ पर सब मेंशन किया हुआ। अगर इसको आप पढ़ लीजिएगा और अगर आपको लगता है कि ये आपका मैच करता है कैटेगरी से, आपका प्रोफेशन से, और लगता है आप इसके लिए एलिजिबल है, तो आप इसके लिए अप्लाई कीजिएगा। अप्लाई करने के लिए कुछ नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं कि शो हाउ टू अप्लाई आपके सामने आएगा। जब इसको आप शो हाउ टू अप्लाई आएगा और सब कुछ आपका रिक्वायरमेंट मैच करता है, तभी आप इसको क्लिक कीजिएगा और क्लिक कीजिएगा तो फिर आपके सामने इस तरीके से इन्फॉर्मेशन खुल के आ जाएगा कि इस ईमेल आईडी में आपको अपना सीवी और कवर लेटर भेजना है एम्प्लॉयर को, और चाहे तो आप फ़ोन से भी उनसे बात कर सकते हैं और उनको इन पर्सन मतलब पर्सनली जाकर मिल भी सकते हैं। तो ये चीज़ें हैं, इस तरीके से आप जॉब को फाइंड आउट कीजिएगा। एक और बात मैं आपको यहाँ बता दूँ कि हर जॉब में, जॉब बैंक में आपको ये मतलब नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा कि आप अगर कनाडा में रह रहे हैं तभी आप इसके लिए अप्लाई करें, वरना आपका जॉब को एप्ली मतलब एप्लीकेशन को कंसीडर नहीं करेगा एम्प्लॉयर। ये बाय डिफ़ॉल्ट हर जॉब में रहता है, तो इसको मतलब शुरुआती स्टेज में आप इग्नोर कर सकते हैं। और अगर आपके पास मतलब अच्छा एजुकेशन क्वालिफिकेशन है और आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई करें। अगर आपको एम्प्लॉयर का आपका प्रोफाइल अच्छा लग जाता है तो डेफिनेटली आपको वहाँ पर हायर कर लेगा और इसमें आपके चांसेस भी बनते हैं, तो इसमें आपका ही फ़ायदा है, ठीक है। और पहला ये वेबसाइट हो गया और दूसरा वेबसाइट हो गया जो कि काफ़ी फेमस है कनाडा में जॉब के लिए, वो इंडीड कनाडा है। आप गूगल में आके लिखिएगा इंडीड कनाडा और उसके बाद फिर जो आपका पास पहला रिजल्ट आएगा उसको आप क्लिक कीजिएगा, इसको आप खोलिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज खुल जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर जो बार बार मैंने ऑलरेडी लिख के रखा है, यहाँ पर आपका जो प्रोफेशन रहेगा वो यहाँ पर लिखिएगा। लिखने के बाद यहाँ पर फाइंड जॉब में क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने बहुत सारे जॉब्स खुल जाएंगे बार बार से रिलेटेड या आपके अपने प्रोफेशन से रिलेटेड। फॉर एग्जांपल मैं दिखा देता हूँ आपको, जब मैं यहाँ पर फाइंड अ जॉब में क्लिक करूँगा तो मेरे सामने इस तरीके से पेज खुल जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। बेसिकली इसमें जितने भी जॉब्स हैं normally most of the jobs वो आ, मतलब ये जो वेबसाइट है गवर्नमेंट का, इस यहीं से वो जॉब्स को लेके इंडीड पब्लिश करता है। लेकिन इसमें बहुत सारे ऐसे जॉब भी मिल जाएंगे जो कि काफ़ी प्राइवेट है, मतलब इससे बाहर में भी लेकर आता है, तो वो भी आप यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं और ले सकते हैं। तो अगर आपको लगता है किसी जॉब में अप्लाई करने के लिए आपका मैच करता है क्राइटेरिया, आपका मतलब सब कुछ मैच करता है ईच एंड एवरी रिक्वायरमेंट, तो आप जस्ट कुछ नहीं, यहाँ उस पर आप क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने इस तरीके से पेज खुल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर पूरा इसका डिटेल पढ़ लीजिएगा और पढ़ने के बाद अगर आपको लगता है अप्लाई करना है तो यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा। तो ये आपको कंपनी के वेबसाइट में, चाहे जिस पेज में, चाहे जो एम्प्लॉयर का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर आपको लेकर चले जाएगा और फिर आपको वहाँ पर फॉर्म फिलअप करने के लिए बोलेगा कि आप अपना डॉक्यूमेंट को सबमिट कीजिए। डॉक्यूमेंट इन द सेंस कि आप अपना सीवी और कवर लेटर को सबमिट कीजिए।
अगर आपको नहीं मालूम है कि सीवी और कवर लेटर कैसा होता है, कनाडा में कैसा बनता है, तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना कर रखा है। अगर आपको उसके बारे में जानकारी ज़्यादा लेना है तो आप हमारा वो वीडियो देख सकते हैं और उस तरीके से उसमें मैंने आपको ईच एंड एवरी पॉइंट को डिस्कस किया है। साथ साथ ये भी मैंने फ्री टेम्पलेट भी दिया है, उसमें आप उसको डाउनलोड करके अपने हिसाब से एडिट कर सकते हैं और उसको यूज़ कर सकते हैं। ये आ, मैंने वीडियो बनाया है कनाडा के ऊपर, जैसा कि आप देख सकते हैं सीवी रिज्यूम कवर लेटर, इसमें सब कुछ मिलेगा आपको। तो इसके बेसिस में आप अपना बनाकर अपना और सीवी को रेडी करके जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो बेसिकली आज का हमारा वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर था और हम कोशिश करेंगे कुछ आने वाले दिनों में अच्छे अच्छे वीडियोस लेके आने के लिए। तो अगर आप तो चैनल पर पहली बार आए तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों में और फैमिली में से शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.